PunToon Kids.
Class monitor. बहुत समय पहले किसी शहर में एक बहुत बड़ा स्कूल था। उस स्कूल की पहली क्लास में एक छह साल की बच्ची चिंकी भी पढ़ती थी।
एक दिन टीचर ने चिंकी को अपने पास बुलाया।
चिंकी, मेरे पास आओ। स्टूडेंट्स, चिंकी क्लास में हमेशा फर्स्ट आती है और वो स्पोर्ट्स और बाकी एक्टिविटीज में भी बहुत अच्छी है, इसीलिए मैं चिंकी को क्लास का मॉनिटर बनाती हूँ।
लेकिन टीचर, मैं पहले कभी क्लास मॉनिटर नहीं बनी, इसीलिए मुझे मॉनिटर बनना नहीं आता।
कोई बात नहीं, मैं तुम्हें सिखा दूंगी।
Okay teacher.
इस तरह चिंकी क्लास की मॉनिटर बन गई। अब वो टीचर के सामने वाली सीट पर बैठने लगी। टीचर को कुछ भी काम होता तो वो चिंकी को ही बोलती। इस तरह सब सही चल रहा था। चिंकी क्लास मॉनिटर बनकर खुश थी। फिर एक दिन टीचर ने चिंकी से कहा,
चिंकी, मैं किसी काम से प्रिंसिपल सर के ऑफिस जा रही हूँ, तुम क्लास का ध्यान रखना और देखना कोई भी स्टूडेंट शोर ना करे।
Okay teacher.
ये कहकर टीचर क्लास से चली गई। लेकिन टीचर के जाते ही सभी स्टूडेंट्स शोर करने लगे और फिर सभी बच्चे एक जगह जमा होकर जोर जोर से बात करने लगे।
<laughs> तुम्हें पता है, कल YouTube के PunToon Kids चैनल पर मैंने एक बहुत अच्छी कार्टून वाली कहानी देखी थी।
मैं तो रोज PunToon Kids के कार्टून देखता हूँ।
सभी को इस तरह से शोर करते देख चिंकी ने उनसे कहा,
शोर मत करो प्लीज, सब अपनी सीट पर बैठ जाओ।
लेकिन किसी ने भी चिंकी की बात नहीं सुनी और सब ऐसे ही शोर करते रहे। तभी टीचर वापस आ गई।
ये क्या हो रहा है?
टीचर को देखकर सभी स्टूडेंट्स डर गए और जल्दी से अपनी अपनी सीट पर बैठ गए।
चिंकी, मैंने तुमसे क्लास का ध्यान रखने के लिए कहा था ना।
Sorry teacher.
ऐसा ही और भी कई बार हुआ। फिर जब एक दिन फिर से टीचर को क्लास से बाहर जाना पड़ा तो उन्होंने चिंकी से कहा,
चिंकी, मैं किसी काम से लाइब्रेरी जा रही हूँ, तुम क्लास का ध्यान रखना।
टीचर, लेकिन कोई मेरी बात नहीं मानता।
हम्म चिंकी, अगर कोई स्टूडेंट शोर करे तो तुम उसे कुछ मत कहना, बस उसका नाम ब्लैक बोर्ड पर लिख देना। वापस आकर मैं उस स्टूडेंट को खुद पनिशमेंट दूंगी।
Okay teacher.
चिंकी के ऐसा कहने पर टीचर क्लास से चली गई और उनके जाते ही स्टूडेंट्स हमेशा की तरह मस्ती करने लगे। लेकिन इस बार चिंकी ने किसी को कुछ नहीं कहा और एक एक कर उसने स्टूडेंट्स का नाम ब्लैक बोर्ड पर लिख दिया। कुछ समय बाद टीचर क्लास में लौटी तो उन्होंने देखा कि ब्लैक बोर्ड पर कुछ स्टूडेंट्स के नाम लिखे हैं।
जिस जिस के नाम बोर्ड पर लिखे हैं वो स्टूडेंट्स हाथ ऊपर करके खड़े हो जाएं।
ऐसा बहुत बार हुआ, इसलिए अब टीचर की पनिशमेंट के डर से स्टूडेंट्स ने क्लास में शोर करना बंद कर दिया और इसी वजह से अब कोई भी स्टूडेंट चिंकी से बात भी नहीं करता था।
मुझे तुमसे बात नहीं करनी।
तुम हमारा नाम बोर्ड पर लिख देती हो।
और फिर टीचर हमें पनिशमेंट देती है।
चिंकी क्लास में अकेले रहने लगी। क्लास में कोई भी उससे बात नहीं करता था, कोई भी उसका दोस्त नहीं बनना चाहता था। एक दिन वो ऐसे ही अपने कमरे में उदास बैठी थी, तभी उसकी मम्मी उसके पास आई।
क्या हुआ चिंकी, तुम ऐसे उदास क्यों बैठी हो?
चिंकी ने मम्मी को सारी बात बताई और फिर उनसे कहा,
मम्मी, मुझे क्लास मॉनिटर नहीं बनना। मैं कल ही टीचर से कहूंगी कि वो किसी और को क्लास मॉनिटर बना दें।
लेकिन चिंकी, तुम तो क्लास मॉनिटर बनकर बहुत खुश थी।
हाँ, लेकिन अब कोई मुझसे बात नहीं करता, कोई भी मेरा फ्रेंड नहीं बनना चाहता।
चिंकी, तुम्हें इस तरह हार नहीं माननी चाहिए, बल्कि इस प्रॉब्लम का कुछ और सोल्यूशन निकालना चाहिए। याद रखो, हर प्रॉब्लम का कोई ना कोई सोल्यूशन जरूर होता है।
चिंकी को मम्मी की बात सही लगी, तभी उसे एक आइडिया आया। अगले दिन जब टीचर क्लास से बाहर गई तो चिंकी ने सभी स्टूडेंट्स से कहा,
मैं जानती हूँ, मैं जब तुम्हारा नाम बोर्ड पर लिखती हूँ तो तुम्हें पनिशमेंट मिलती है, इसीलिए तुम सब मुझसे बात नहीं करते। लेकिन मुझे क्लास मॉनिटर बनना बहुत अच्छा लगता है, तो अगर तुम सब बिना शोर मचाए धीरे धीरे बात करोगे तो मैं किसी का नाम ब्लैक बोर्ड पर नहीं लिखूंगी।
सभी को चिंकी की ये बात बहुत अच्छी लगी। हाँ चिंकी, ये आइडिया सही रहेगा।
इससे हम बात भी कर सकेंगे और किसी को पनिशमेंट भी नहीं मिलेगी।
और हम सब फिर से दोस्त बन जाएंगे।
इस तरह चिंकी के आइडिया से चिंकी क्लास की मॉनिटर भी बनी रही और सभी स्टूडेंट्स फिर से उसके दोस्त भी बन गए।
Dance competition. गट्टू चिंकी को डांस करना बेहद पसंद था, लेकिन अब तो उनके सिर पर डांस का भूत प्रॉपर सवार हो चुका था। अरे भाई, बात ही ऐसी थी। स्कूल ने गैदरिंग का आयोजन किया था जिसमें डांस का तगड़ा कंपटीशन होने वाला था। तब से डांस दोनों की नस नस में दौड़ने लगा था।
I am a disco dancer, ना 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 ना। I am a disco dancer, ना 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 ना। चिंकी, क्यों चिढ़ा रही है मुझे? मैं कहाँ चिढ़ा रही हूँ? मैं डिस्को डांसर बोल रहा हूँ और तू नाना कह रही है। क्या मैं डांसर नहीं हूँ? मैंने ऐसा तो नहीं कहा।
हाँ, लेकिन तुम परफेक्ट डांसर नहीं हो क्योंकि तुम्हारे डांस में रिदम मिसिंग है।
ये सुनकर गट्टू चिढ़ गया।
ये सब उस हरी ने मुझसे कहने के लिए कहा है ना तुम्हें। अब हरी कहाँ से आ गया बीच में? हरी तुम्हारा डांस पार्टनर है ना, तुम दोनों को लगता है कि डांस कंपटीशन तुम ही जीतोगे, इसीलिए बाकी जोड़ियों को तुम डीमोरलाइज कर रहे हो ना।
ये सुनकर चिंकी गुस्सा हो गई।
हम किसी को डीमोरलाइज नहीं करते, बस जो देखा वो बोलते हैं। अब है तुमसे रिदम मिसिंग तो है, और रहा कंपटीशन का सवाल, तो ये कंपटीशन हम ही जीतेंगे।
हा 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 हा। तो देखा आपने, इस डांस कंपटीशन की वजह से गट्टू चिंकी का घर घर नहीं, जंग का मैदान बन गया था। स्कूल में भी यही माहौल था। गैदरिंग की वजह से पढ़ाई का कुछ टाइम प्रैक्टिस को दिया गया था। डांस कंपटीशन के लिए कुछ जोड़ियां भी बनाई गई थी, जिसमें हरी और चिंकी की एक जोड़ी, गट्टू और गुड्डी की एक, ऐसे ही एक लड़का और एक लड़की, ऐसे बहुत से जोड़ियां बनाकर उनमें कंपटीशन होने वाला था। इन जोड़ियों को ट्रेन करने के लिए बाहर से दो ट्रेनर बुलाए गए थे, इशिता मैम और रॉकी सर। दोनों जोड़ियों को ट्रेनिंग दे रहे थे। हरी और चिंकी पहले से ही काफी अच्छे डांसर थे और अब तो पार्टनर थे दोनों, जिससे दोनों का परफॉर्मेंस एकदम दमदार था। डांस के लिए गाना भी दोनों ने काफी दमदार चुना था। बाकी जोड़ियां भी ठीक ठाक थी, लेकिन गट्टू और गुड्डी की जोड़ी दोनों में रिदम मिसिंग था। दोनों एक साथ डांस करते हुए काफी अजीब लगते और सारे उन पर हंसते हुए मजाक बनाने लगते। लेकिन बेचारे करे भी तो क्या करे, उन्हें वैसे ही डांस आता था और रिदमलेस डांस करते हुए उन्हें काफी मजा भी आता था, लेकिन कंपटीशन के लिए वो काफी नहीं था। सर और मैम हमेशा उन्हें अच्छे अच्छे स्टेप्स सिखाने की कोशिश करते, लेकिन दोनों वो स्टेप्स और बीट पकड़ ही नहीं पाते और हमेशा अलग अलग तरीकों से डांस करते।
गट्टू और गुड्डी, बेटा क्या कर रहे हो? बीट्स छोड़ो, तुम दोनों तो एक दूसरे को मैच भी नहीं कर पा रहे हो।
दोनों में रिदम ही नहीं है इशिता, इनका कुछ नहीं हो सकता।
ये सुनकर तो सारे बच्चे हंसने लगे। माहौल देखकर गट्टू भी समझ गया था कि कंपटीशन तो चिंकी और हरी ही जीतेंगे।
गट्टू, हम नहीं जीत पाएंगे, मुझे लगता है हमें कंपटीशन से आउट हो जाना चाहिए। नहीं गुड्डी, डांस सिर्फ जीतने के लिए नहीं किया जाता। हम दोनों भले ही रिदम में ना हो, लेकिन जो कुछ करते हैं वो करते हुए हमें मजा तो आता है ना। बस वही मजा लूटने के लिए हम नाचेंगे, जरूर नाचेंगे।
गट्टू की ये बात रॉकी सर ने सुन ली और वो इम्प्रेस हो गए।
चलो बच्चों, प्रैक्टिस टाइम खत्म, अब हम कल मिलते हैं, बाय।
गट्टू और गुड्डी, तुम दोनों रुको, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है।
हरी, जरूर सर गट्टू और गुड्डी को कंपटीशन से आउट हो जाने के लिए कहेंगे। हाँ, बेचारे गट्टू और गुड्डी बिना डांस किए ही आउट हो जाएंगे।
और वही हुआ। दूसरे दिन प्रैक्टिस तो हो रही थी, लेकिन गुड्डी और गट्टू उसमें नहीं थे।
देखा हरी, कल क्या कहा था मैंने?
और देखते देखते स्कूल में गैदरिंग का माहौल बन गया और वो दिन भी आ गया जिसका सबको बेसब्री से इंतजार था, डांस कंपटीशन का दिन। थिएटर दर्शकों से पूरा भरा हुआ था। स्टूडेंट्स, पेरेंट्स और टीचर्स सभी मौजूद थे। गट्टू चिंकी के मम्मी पापा भी आए हुए थे।
तालियां बजाकर हमारी पहली जोड़ी का स्वागत कीजिए, राखी और अंशुमान।
राखी और अंशुमन स्टेज पर आए और उन्होंने बेहतर डांस किया। उनके बाद और भी जोड़ियां डांस करती रही। फिर मिश्रा सर ने एक और जोड़ी बुलाई।
स्वागत कीजिए चिंकी और हरि का।
ऑल the best बच्चों। हरि और चिंकी स्टेज पर आए और हमेशा की तरह दमदार परफॉर्मेंस देने लगे। उनका परफॉर्मेंस इतना तगड़ा था कि उनका डांस खत्म हुआ और फिर भी तालियां बजती रही।
और अब मैं बुलाने जा रहा हूं हमारी लास्ट जोड़ी, गट्टू और गुड्डी।
Come on Gattu.
अरे ये दोनों भी है कंपटीशन में। Don't worry Chinki, उनका मजाक ही बनने वाला है वैसे भी।
गट्टू और गुड्डी ने जैसे ही डांस शुरू किया, सब सांसें रोक कर देखने लगे। ना बीट्स ना म्यूजिक, कुछ भी फॉलो नहीं कर रहे थे दोनों। दोनों बस एक दूसरे को फॉलो कर रहे थे और परफेक्ट ऑफ बीट डांस कर रहे थे। दोनों का ट्यूनिंग और स्टेप्स इतने यूनिक थे कि सबकी आंखें बस दोनों पर ही टिकी हुई थी। दोनों का दमदार परफॉर्मेंस खत्म हुआ तो तालियों के साथ साथ वंस मोर चिल्लाने लगे।
तो इस दमदार डांस कंपटीशन के विनर हैं चिंकी और हरी।
ये चिंकी और हरी उछलते हुए स्टेज पर गए और अपनी ट्रॉफी ले आए।
कंपटीशन के विनर तो आपने देख ही लिए। अब मैं ऑडियंस के दिलों को जीतने वाले दो जादूगर को स्टेज पर बुलाना चाहूंगा, गट्टू और गुड्डी को। दोनों के लिए एक स्पेशल प्राइज है।
ये
गट्टू और गुड्डी स्टेज पर गए। दोनों ने प्राइज लिया और फिर गट्टू ने माइक पर कुछ बोलना चाहा।
कुछ लोग सोच रहे होंगे कि ये दोनों ठीक से डांस भी नहीं कर पा रहे थे, फिर इन्होंने इतना अच्छा परफॉर्मेंस कैसे दिया। तो दोस्तों, माना कि दोनों में रिदम नहीं था, लेकिन कॉन्फिडेंस बहुत था।
हमारा ये कॉन्फिडेंस देखकर रॉकी सर ने हमें गाइड किया। वो बोले, तुम बीट में डांस नहीं कर सकते तो ऑफ बीट करो। गुड्डी और मैंने काफ़ी मेहनत की और हम इस स्पेशल प्राइज के हकदार बने। हमारे पास जो नहीं उसके लिए रोने से बेहतर है हमारे पास जो है उसका इस्तेमाल करना। हमेशा out of the box vision रखना। ये हमने इस कंपटीशन से सीखा। Thank you.
गट्टू की ये बात सुनकर चिंकी, हरी, उनके दो ट्रेनर और बाकी सभी ऑडियंस इंप्रेस हो गई और सबने उसको स्टैंडिंग ओवेशन दिया।
अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें।